वित्त मंत्री nirmala sitharaman के बजट पेश करने के बाद तमाम वर्गों से प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही हैं। जहां बजट में टैक्स स्लैब में कोई बदलाव नहीं किया गया है, तो वहीं स्टार्टअप्स को देने वाली मदद जारी रखी गई है। इस बजट के बारे में व्यापारी वर्ग क्या सोचता है, हमारी संवाददाता आयुषी जैन ने भोपाल में चैंबर ऑफ कॉमर्स के चेयरमैन tej pali singh पाली से खास बातचीत की है।
मोदी सरकार ने हाल ही में लोकसभा में अपना अंतरिम बजट पेश किया है, जिसको लेकर तमाम प्रकार की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। अ, भोपाल के व्यापारी इस बजट को किस तरीके से देखते हैं, हम खुद जानेंगे। अ, सर, आप अपना नाम बताइए।
मैं Tejkulpal Singh Pali, president Bhopal chamber of commerce and industries and president of Bhopal hotel and restaurant association.
Sir, अ, क्या कुछ बजट से चीजें निकल कर आई हैं भोपाल के लोगों को, मतलब भोपाल के जो व्यापारी हैं वो इस बजट को किस तरीके से देख रहे हैं?
बजट interim budget है, ये मोस्टली किया गया है, आगे चुनाव को देखते हुए इसको बनाया गया है। पर इसके अंदर मैं कहने से गुरेज नहीं करूँगा कि कोई राहत नाम की चीज़ व्यापारी को नहीं दी गई है, ना कोई टैक्स रिलीफ है, ना कुछ है। आदमी मेहनत करता है, आप ठीक है फोकस कर रहे हैं युवा पे, महिलाओं पे, किसानों पे, निचले तबके पे, पर एक मिडिल क्लास व्यक्ति इससे अताहित हो रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा परेशान है। उसकी लिविंग एक्सपेंडिचर बढ़ता जा रहा है, उसकी इनकम उस रेशियो में नहीं बढ़ रही। एक, एक आम व्यापारी को भी ले लीजिए, जो पहले हम कमाते थे, कंपटीशन इतना हो गया, ऑनलाइन बिजनेस इतना हो गया कि हम लोगों की इनकम एक, एक तरीके से रुक गई है, या कईयों की तो डिक्रीज भी हुई है, और इधर दूसरी तरफ महँगाई बढ़ती ही जा रही है। तो इससे हम एक गवर्नमेंट को ये कहना चाह रहे हैं कि हम व्यापारियों की तरफ भी, हम व्यापारियों के भी जो समाज की एक रीढ़ की हड्डी है, जितना रेवेन्यू गवर्नमेंट के पास आ रहा है वो 90% व्यापारियों से आता है। तो मेरा कहना सरकार से अनुरोध है कि हमें भी कुछ ना कुछ रिलीफ इसके अंदर दिया जाए। हम आपके टैक्स कलेक्शन एजेंट हैं, हमें दिन रात अपने काम के साथ हम आपका भी काम कर रहे हैं। तो ये मद्देनजर ये मद्देनजर रखते हुए एक व्यापारी को कुछ ना कुछ रिलीफ की तो एक बात कहीं ना कहीं किसी भी स्टेज पे इनको करनी चाहिए।
अ, सर, जो बजट, अ, निकल कर आया है उससे, अ, सबसे ज्यादा नुकसान या जो कहें कि, अ, कोई फायदा मध्यम वर्गीय, अ, व्यापारियों को या मध्यम वर्गीय लोगों को नहीं मिल रहा है, उस पर क्या कहेंगे?
ये निश्चित है कि मध्यम व्यापारी को कुछ भी नहीं मिल रहा है, सिफर मिल रहा है। और कहने की बात है कि भाई आप उनको फायदा दे रहे हो जो काम नहीं कर रहे हैं, और जो काम कर रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, उनको क्या फ्रूट मिल रहा है? कुछ भी नहीं। हम लोगों के लिए तो अंगूर खट्टे ही हैं, हमें तो कुछ मिल ही नहीं रहा है। हम तो सिर्फ सेवा करने बैठे हैं। अरे ठीक है, हम आपकी सेवा कर रहे हैं, साथ साथ हम अपने घर का भी, परिवार को भी चला रहे हैं। हम आ, कितनी ज़्यादा रोजगार हम दे रहे हैं। एक व्यापारी कम से कम आठ आठ दस दस आदमी, और एक एज अ होटलियर में बात करूं तो हम एक होटल के अंदर डेढ़ डेढ़ सौ दो दो सौ आदमी रखते हैं, तो उसके साथ परिवार मिला लिया जाए तो दस हजार आदमी हो जाता है। तो हम अपने साथ उनका भी पालन पोषण करते हैं। हमें कुछ बिजनेस से मिलेगा तो ही हम आगे अपने स्टाफ को देंगे ना, पास ऑन करेंगे। अब उनको खुश रखना है तो हमें अपने पॉकेट्स को कर्टेल करना पड़ता है, तो कब तक कर पाएंगे?
सर, बजट में किसी भी प्रकार का जो टैक्स है उससे कोई राहत नहीं मिली है, क्या कुछ असर हमें देखने को मिलेगा?
असर तो क्या है कि मेरे हिसाब से तो महंगाई और बढ़ेगी, निश्चित रूप से महंगाई बढ़ेगी। क्या चीज कमी इसके अंदर आप बताइए ना। फिजिकल डेफिसिट कम करने की बात कर दी आपने, इंफ्रास्ट्रक्चर कर दिया, चलिए ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर अगर इंप्रूव होता है तो बिजनेस पे इफेक्ट आता है कि बिजनेस भी इंप्रूव होता है। तो इसका ये मकसद नहीं कि हमारा उसमें प्रॉफिट भी तो इंप्रूव होना चाहिए। हमें अपने प्रॉफिट से मतलब है। कम से कम रेशियो, जो रेशियो में हम पाँच सात परसेंट कमाते थे वो आज हमारा दो तीन परसेंट पे रह गया, और खर्चे हमारे कम से कम दस परसेंट आठ परसेंट से ऊपर बढ़ गए हैं। तो वो जो डिफरेंस एक है वो गैप बढ़ता जा रहा है, और एक टाइम आएगा ये ब्लास्ट होगा।
तो सर, क्या कुछ सुधार जो नहीं हुआ है, जो होना चाहिए था इस अंतरिम बजट में?
अब अंतरिम बजट तो आ चुका है, अब आगे मेन बजट में तो हमारी यही रिक्वेस्ट है कि जो चीजें रह गई हैं गवर्नमेंट उसके ऊपर स्टडी करे और इन चीजों को दूर करने की कोशिश करे। आप सबका ख्याल रखिए, उसके साथ साथ में मध्यवर्गीय आदमी का और व्यापारी का भी ख्याल रखिए, क्योंकि हम ही हम पांचों उंगलियां एक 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 समान ही होती हैं, सबकी सबका अपना अपना महत्व होता है, कंट्रीब्यूशन सबका होता है। आप एक को खुश करो, दो को करो, मेरा मकसद है आप पूरे सबको ओवरऑल खुश करने की कोशिश करें। बाकी बाकी हंड्रेड परसेंट तो कुछ नहीं कर सकते, पर कम से कम अपर लेवल सेवेंटी एट्टी परसेंट लोग तो कम से कम इस चीज से सेटिस्फाई हो जाए, ये तो कोशिश करनी चाहिए गवर्नमेंट को।
बिल्कुल, तो ये हमारे साथ थे भोपाल चैंबर ऑफ कॉमर्स के चेयरमैन तेज कुलपाल सिंह जी, जिन्होंने बताया कि बजट से जुड़ी जिन्होंने तमाम जानकारियां दी भोपाल के व्यापारियों पर, उनके बाजारों पर क्या कुछ असर हमें बजट को लेकर देखने को मिलेगा। कैमरा साथी राजू बाथम के साथ आयुषी जैन, NDTV.